Good morning students of standard second. Today we will learn chapter 4 of computer. Chapter 4 is using the mouse. हम इस चैप्टर में क्या करेंगे तो माउस का यूज़ कैसे करते हैं वो देखेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम क्या देखेंगे? होल्डिंग the mouse mouse को कैसे होल्ड करते हैं। So the mouse has two or three buttons on it. It kept and moved on a mouse pad. Mouse में कितने बटन्स होते हैं? तो कि टू और three buttons, left button, right button and ये मिडल वाला बटन। अब हम उसे माउस पैड पर रख के मूव कर सकते हैं। ये देखिए माउस में कितने बटन होते हैं। ये देखिए ये लेफ़्ट वाला, ये राइट वाला और ये मिडल, टू और थ्री बटन्स होते हैं माउस में। Then place your right palm on the mouse. Place your right palm on the mouse. अब हम इस तरह से हमारा जो राइट पाम है वो माउस पर रखेंगे। Put your first finger finger on the left button. अब इस तरह से हमारी जो फर्स्ट फिंगर है वो हम लेफ्ट बटन पे रखेंगे। Put the middle finger on the right button. अब ये देखिए यहाँ पे जो मिडल फिंगर है वो हम राइट बटन पे रखेंगे। ये देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट फिंगर हाँ लेफ्ट बटन है उस पे हम हम अपनी हमारी फर्स्ट फिंगर रखेंगे। एंड then ये देखिए जो सेकंड बटन है हम उस पे वहाँ पे अपनी मिडल फिंगर रखेंगे। Then hold the mouse on the sides with your thumb and remaining two fingers. अब हम माउस की साइड्स को अपने थंब और रिमेनिंग टू फिंगर्स की मदद से होल्ड करेंगे। ये देखिए थंब और ये रिमेनिंग टू फिंगर्स है उसकी मदद से माउस को होल्ड किया हुआ है। Then mouse pointer. The mouse is used to point to a place on the screen. The mouse जो है वो यूज होता है हम स्क्रीन पर अपना पॉइंट दिखाने के लिए। It is also used to move from one place to another on the screen.
अब हम इससे एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर स्क्रीन पर जाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। देखिए, अब हम अपना नोटपैड ओपन करेंगे। अब इसमें क्या दिखाया है? The mouse is use to point to a place on the screen. यहाँ पे देखिए, इस तरह से माउस पॉइंट किया हुआ है। हम भी अपने नोटपैड में ये माउस पॉइंट करेंगे। ये देखिए, ये हमने अपना माउस पॉइंट किया हुआ है, ये देखिए। Then it is also use to move from one place to another on the screen. अब देखिए, हम यहाँ से यहाँ तक कहीं भी हम स्क्रीन पर एक जगह से दूसरी जगह पर माउस पॉइंटर ले जा सकते हैं। Then move the mouse on the mouse pad, you will see an arrow moving on the screen. ये हमने देखा कि हम जब माउस पैड पर माउस माउस मूव करते हैं तो हम, हमें एरो जो मूव करता है वो दिखाई देता है। ये देखिए, हमने माउस पैड पर माउस मूव किया तो हमने, हमें ये एरो दिखाई, एरो मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है। Then this arrow is called mouse pointer. इस एरो को हम क्या कहेंगे? माउस पॉइंटर कहेंगे। देखिए, इस एरो को हम क्या कहेंगे? तो mouse pointer. Then moving the, then क्या है? Moving the mouse. Move the mouse up on the mouse pad. The mouse pointer also moves up on the screen. ये देखिए, हम माउस अप करेंगे तो इस तरह से माउस पैड पर माउस अप करेंगे तो पॉइंटर है वो अप साइड मूवमेंट करेगा। अब देखिए, हम अपने नोटपैड में देखते हैं। ये देखिए, हम अपना माउस माउस पैड पर अप ले जाते हैं तो ये माउस पॉइंटर भी ऐसे मूव करेगा up side. Then move the mouse down, ऐसे हम माउस डाउन साइड मूव करेंगे। The mouse pointer also moves down on the screen. हम माउस डाउन की तरफ मूव करेंगे तो माउस पॉइंटर भी डाउन की स्क्रीन पर डाउन की तरह मूव करेगा। देखिए मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, हम ये माउस पैड पर माउस डाउन की तरफ मूव करते हैं तो ये देखिए हमारा माउस पॉइंटर है वो भी स्क्रीन पर डाउन की तरह मूव करेगा। डाउन की तरफ ये देखिए मूव कर रहा है। Then move the mouse to the right. अब हम माउस जो है वो राइट की तरफ मूव करेंगे। The mouse pointer also moves to the right. अब हम तो अब जब हम माउस राइट की तरफ मूव करते हैं तो माउस पॉइंटर भी राइट की तरह, ये देखिए हमने देखा, इसमें दिखाया गया है ऐसे माउस पॉइंटर राइट की तरफ मूव करेगा। ये देखिए हम देखते हैं, ये हम माउस राइट की तरफ मूव करते हैं तो ये हमारा माउस पॉइंटर भी देखिए राइट की तरफ मूव करता हुआ दिख रहा है। Then move the mouse to the left. The mouse pointer also moves to the the mouse pointer also moves to the left. अब हम जब हम माउस को लेफ्ट साइड मूव करते हैं तो हमारा माउस पॉइंटर भी लेफ्ट साइड मूव करेगा। देखिए हम ये देखते हैं, हम ये अपना माउस लेफ्ट साइड मूव करते हैं तो हमारा माउस पॉइंटर भी देखिए इस तरह से लेफ्ट साइड पर मूव करेगा। Then then क्या है, clicking. The mouse has two और थ्री बटन्स ऑन it. जैसे हमने देखा कि माउस माउस के ऊपर थ्री टू और थ्री बटन्स होते हैं। Then hold the mouse. अब हम माउस को होल्ड करेंगे। Your first finger on the left mouse button. अब हम माउस को होल्ड करेंगे और हम फर्स्ट फिंगर, हमारी जो फर्स्ट फिंगर है उसे हमें लेफ्ट बटन पर रखेंगे, प्लेस करेंगे लेफ्ट बटन पर। Then your first finger is the is on the left mouse button. हमारी जो फर्स्ट फिंगर है वो कहाँ पे होगी, हमारे लेफ्ट माउस बटन पर होगी। Then press and quick quickly leave the left mouse button. अब हम यहाँ पे देखिए ये जो लेफ्ट बटन है वो हम क्विकली अब हम उसे प्रेस करेंगे और छोड़ देंगे। Then तो उसे क्या कहते हैं हम? क्लिकिंग कहते हैं। This action is called clicking. अब हम माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करके छोड़ देते हैं क्विकली, उसे हम क्या कहेंगे? क्लिकिंग कहेंगे। It is use to select an item on the screen. अब हम इसका इस्तेमाल हमने ये देखिए कुछ भी टाइप किया तो हमने ये देखिए एक बार प्रेस किया तो हमें ये टेक्स्ट सिलेक्ट हुआ। इसी तरह से क्लिकिंग का इस्तेमाल हमें कुछ भी हमने जो दिखाई गई है वो कुछ भी आइटम स्क्रीन पर सिलेक्ट करने के लिए क्लिकिंग का इस्तेमाल होता है। इस तरह से एक बार क्लिक करके छोड़ देने से हमें कोई भी आइटम सिलेक्ट कर सकते हैं। Then to double click means to quickly press and leave the left mouse button two times. It is used to open a program. अब हम double click, double click means क्या होगा कि हम क्विकली प्रेस करेंगे और लेफ्ट माउस बटन है वो छोड़ देंगे। ये देखिए अब हम ये जो लेफ्ट माउस बटन है वो टू टाइम क्लिक करेंगे और फिर छोड़ देंगे, उसे हम क्या कहेंगे? डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक कहेंगे। इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है? तो कोई भी प्रोग्राम ओपन करने के लिए डबल क्लिक का यूज होता है। तो देखिए हम अब हम डबल क्लिक यूज करेंगे। ये देखिए अब हमें क्या करना है, तो हम ये कीबोर्ड की इमेज ओपन करनी है, तो हम उस पर लेफ्ट लेफ्ट माउस बटन से पर डबल क्लिक करेंगे। ये देखिए मैंने ये डबल क्लिक किया तो क्या हुआ, तो ये देखिए हमारा ये प्रोग्राम ओपन हो गया। इसी तरह से हम डबल क्लिक का यूज करेंगे। डबल क्लिक का यूज क्या होगा, तो कि quickly press the left mouse button two times. हम left mouse button two times quickly press करेंगे टू ओपन अ प्रोग्राम, कोई भी प्रोग्राम ओपन करने के लिए। Then है then dragging. Dragging, अब हम ड्रैगिंग सीखेंगे। होल्ड the mouse, हम माउस को होल्ड करेंगे। Your first finger is on the left mouse button.
अब हम माउस को होल्ड करेंगे और हमारी जो फ़र्स्ट फिंगर है वो कहाँ पे होगी? लेफ़्ट माउस, यहाँ पे लेफ़्ट माउस बटन है वहाँ पे रहेंगी। Then press the left mouse button and without lifting your finger move the mouse across the screen and then leave the mouse button. Then अब हम ये देखिए, हम अपनी ये जो लेफ़्ट बटन की है उसको प्रेस करके रखेंगे और एक जगह से दूसरी जगह पर हम उसे मूव करेंगे और फिर उसे माउस बटन को छोड़ देंगे। उसे हम, इस एक्शन को हम क्या कहेंगे? This action is called dragging. इस एक्शन को हम कहेंगे dragging. Dragging is use to draw and colour pictures in paint. Dragging जो है वो ड्रॉ करने के लिए और कल पिक्चर कलर करने के लिए पेंट में यूज होता है। तो देखिए मैं दिखाती हूँ पेंट में कैसे ड्रैगिंग करते हैं। तो हमने ये देखिए, हमने ये लेफ्ट माउस, हम यहाँ से अपना left mouse button left finger से प्रेस करेंगे। ये देखिए हमने ये लेफ्ट माउस बटन प्रेस किया, फिर हमने ये प्रेस ही रखा है, लेफ्ट माउस बटन होल्ड किया हुआ है। फिर हमने ये ड्रैग किया, ड्रैग किया, हमने ये लेफ्ट माउस अपना लेफ्ट बस बटन प्रेस करते हुए हमने ये स्क्रीन पर मूव किया माउस अपना, ये देखिए माउस पॉइंटर, और फिर हमने ये लेफ्ट माउस बटन छोड़ दिया। इसे हम क्या कहेंगे? ड्रैगिंग। और अब हम, और इससे हम कलर भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने ये कलर किया। सो इस तरह से हम लोग ड्रैगिंग कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, अब हम इसकी एक्सरसाइज नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.